Hello friends, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी समर न्यूड लाइट मेकअप। ये काफ़ी लाइट वेट मेकअप है और काफ़ी इजी है, इसे आप आराम से क्रिएट कर सकते हैं और काफ़ी मिनिमल प्रोडक्ट्स के साथ इसे आप क्रिएट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपने स्किन को क्लीन करके मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लीजिए, सनस्क्रीन अप्लाई कर लीजिए। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ इनसाइट का थ्री इन वन प्राइमर, जो कि काफ़ी अच्छा प्राइमर है और हमारे मेकअप के जो बेस को भी काफ़ी अच्छा बनाता है। मैं इसे पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। मैंने काफ़ी थोड़ी सी क्वांटिटी ली है, इसे पहले मैंने वार्म अप किया है, फिर इसे अप्लाई कर रही हूँ पूरे फेस पर। और इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ कंसीलर। इनसाइट का कंसीलर है, ये एच डी कंसीलर है, ये काफ़ी अच्छा कंसीलर है। मैं यहाँ पे कलर करेक्शन नहीं यूज़ कर रही हूँ, मैं सीधा कंसीलर ही अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे फाउंडेशन नहीं यूज़ करूँगी। मैं कंसीलर से अपना पूरा बेस मेकअप करूँगी और जहाँ पर मुझे पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है वहाँ पर मैंने कंसीलर अप्लाई कर लिया है और थोड़ा सा आगे पीछे भी लगा लिया है, हल्का हल्का डॉट डॉट की फॉर्म में, ताकि मेरा जो बेस मेकअप है वो अच्छा बन जाए। और इसे मैं स्प्रेड करूँगी ब्रश की हेल्प से, क्योंकि ब्रश से हमारा जो कंसीलर है वो काफ़ी फुल कवरेज देता है और हमारा काफ़ी अच्छा स्टे भी रहता है हमारे फेस पे कंसीलर का। और इससे हमारे जो मेकअप में जो बेस मेकअप का जो फिनिशिंग है वो भी काफ़ी अच्छी आती है। आप ब्रश से इसे पूरे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए और आप नेक एरिया पे इसे डाउनवर्ड पोजीशन में लेकर जाइए, क्योंकि इससे स्प्रेड अच्छा होता है। और अब मैं वेट ब्यूटी ब्लेंडर से इसे मैं स्पॉन्ज से इसको थोड़ा डैप डैप करके इसको कंसीलर को सेटल डाउन कर लूँगी। इससे फिनिशिंग अच्छी आती है और बेस भी अच्छा बनता है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का प्राइमर मैटिफाइंग सेटिंग पाउडर। ये काफ़ी अच्छा पाउडर है। इसे मैं ब्रश की हेल्प से अपने पूरे अंडर आई पे अप्लाई करूँगी जाकि ताकि मेरी क्रीज़ लाइन ना आए, क्योंकि समर्स में हमें क्रीज़ लाइन आ जाती है। इसे मैं आईलिड के ऊपर भी अप्लाई करूँगी क्योंकि वहाँ पर भी हमें थोड़ी क्रीज़ लाइन आती है। और इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने लिप्स के साइड में, क्योंकि वहाँ पे हमारी जो स्माइलिंग लाइंस आती हैं वहाँ पर भी हमें थोड़ी क्रीज़ आती है और नोज़ की साइड पे भी अप्लाई करूँगी। और बाद में मैं इसके पाउडर के पफ से पूरे फेस पे हल्का हल्का डैब डैब करके इसे अप्लाई कर दूँगी ताकि मैटिफाइंग लुक आ जाए। इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी की ब्राउन आईब्रो पेंसिल, जो कि काफ़ी अच्छी आईब्रो पेंसिल है। इससे मैं आईब्रोज़ को शेप दूंगी। इसमें इस पेंसिल से आपके जो आईब्रोज़ हैं वो काफ़ी नेचुरल लुक वाले लगते हैं। अब मैं यूज़ कर रही हूँ rose quartz palette eye shadow के लिए। यहाँ पर मैं लाइट ब्राउन कलर लूँगी ट्रांजिशन शेड, और डार्क ब्राउन कलर लूँगी मैं मेन शेड। यहाँ पर मैं दो ही आई शेडो यूज़ कर रही हूँ और जो मैं ट्रांजिशन शेड लूँगी वो मैं अपनी क्रीज़ एरिया पे अप्लाई करूँगी, जो कि मैं बैक एंड फोर्थ पोजीशन में ले रही हूँ। आप जब भी आई शेडो अप्लाई करें और जब भी आई शेडो पिक करें तो उसे थोड़ा सा टैप कर लीजिए ताकि जो एक्स्ट्रा आई शेडो हो वो डस्ट ऑफ हो जाए और इससे आपके जो आइज़ के ऊपर एक्स्ट्रा आई शेडो ना अप्लाई हो। ट्रांजिशन शेड दोनों आइज़ पे अप्लाई कर लिया है। और अब मैं लूँगी मेन शेड जो कि मैं अपनी लिड एरिया पे अप्लाई करूँगी, जिससे कि जो मेरा जो नीचे का जो मेन शेड है वो ज़्यादा उभर के आएगा, क्योंकि हमें ट्रांजिशन शेड लाइट कलर का लेना है। अब मैं पेंसिल ब्रश की हेल्प से जो मैंने ट्रांजिशन शेड लिया था वो मैं अपनी लोअर लैश लाइन पर अप्लाई करूँगी। इससे आईज़ काफ़ी ब्रॉड लगती हैं और काफ़ी अच्छी लगती है आईज़ की लुक। जो भी आप ट्रांजिशन शेड लें वही अप्लाई करें, क्योंकि ट्रांजिशन शेड लाइट होता है, उससे आईज़ ब्यूटीफुल लगती हैं। अब मैं यहाँ पे इस वाइट आई पेंसिल अप्लाई करूँगी, क्योंकि समर्स में वाइट आई पेंसिल हमारी आइज़ को काफ़ी ब्रॉड और ब्यूटीफुल बनाती हैं। अगर आप ब्लैक काजल भी लगाना चाहते हैं तो आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड है कि जो आपको अच्छा लगता है वो अप्लाई कीजिए। यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का मस्कारा, जो कि मैंने ऑफ कैमरा अप्लाई कर लिया था क्योंकि मुझसे ठीक से लग नहीं रहा था। और अब मैं अप्लाई करूँगी ब्लशर, जो कि मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ रेवोल्यूशन का ब्लशर। काफ़ी अच्छा शेड है इसका, आपको काफ़ी सटल लुक देता है और आपके डे लुक में, समर डे लुक में काफ़ी गॉडीनेस भी नहीं देता, काफ़ी प्लेजेंट लुक लगती है आपकी। और जो भी मैं यहाँ पे प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ उसके शेड मैं ऑन स्क्रीन दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। ब्लशर को मैं थोड़ा नोज़ पे और थोड़ा सा चिन पे भी अप्लाई कर लूँगी, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है हमारा फेस। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ इनसेट का क्रीमी हाइलाइटर, जो कि काफ़ी अच्छा हाइलाइटर है। मेरी ड्राई स्किन है इसलिए मैं क्रीमी हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप दूसरा हाइलाइटर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छा हाइलाइटर है, इसमें कोई भी चंकी पार्टिकल्स नहीं है और हमारी स्किन में काफ़ी अच्छे से मर्ज हो जाता है। मैं ब्रश की हेल्प से इसे स्प्रेड कर रही हूँ, जो कि गॉडीनेस भी नहीं देता है और अच्छा भी लगता है। इस हाइलाइटर को मैं थोड़ा सा क्यूपिड एरिया, थोड़ा चिन पे अप्लाई कर लूँगी और थोड़ा फोरहेड पे भी अप्लाई कर लूँगी। इससे ग्लॉसी लुक आती है। और यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ मार्स की बुलेट लिपस्टिक, जो कि काफ़ी अच्छी लिपस्टिक है और हमारे फेस को काफ़ी अच्छा लुक देती है। समर्स में काफ़ी लाइट कलर है।
तो फ्रेंड्स, ये मेकअप काफ़ी इजी मेकअप है और काफ़ी इजी तरीके से मैंने इसे अप्लाई किया है और स्पेशली वर्किंग वुमेंस के लिए काफ़ी इजी हो जाता है सुबह के टाइम रेडी होने के लिए, क्योंकि उन्हें काफ़ी जल्दी होती है। और इस उम्मीद से कि आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करेंगे। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye.